Hello friends, welcome back in your best channel M S coaching institute. Friends, मैं शिवानाथ चौबे आज आपको english grammar में एक नया टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं और ये टॉपिक आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है फॉर द कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स या आप स्कूलिंग पीरियड में हैं, आपको इनके बारे में नॉलेज होना चाहिए। और वो टॉपिक मैंने लिया हुआ है कि जब भी हम किसी भी noun को singular फॉर्म से plural फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो उनको कन्वर्ट करने के कौन-कौन से रूल्स हैं उनके बारे में आज मैं आपको बताऊंगा with example. So the topic is singular to plural nouns conversion rules and examples. मैं आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से विथ एग्जाम्पल्स समझाऊंगा हर एक रूल को, और आप इन्हें केयरफुली देखें, समझें और कुछ ही समय के बाद आप इस कन्वर्जन में मास्टर हो जाएंगे। तो दोस्तों देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। सबसे पहला रूल जो जनरली हम लोग जानते हैं कि कोई भी रूल अगर फॉलो ना करे तो लास्ट में हम एस लगा करके plural में कन्वर्जन कर देते हैं किसी भी singular noun का। तो ये चीजें तो आपको इजीली समझ में आ रहा होगा। पहला में कोई स्पेशल रूल नहीं है। Most nouns are made plural by adding S at the end. जैसे कार है, अब इसके लिए कोई स्पेशल रूल नहीं है। आप यहां पर आर जो लास्ट में, इसके लास्ट में क्या कर दीजिए, एस ऐड कर दीजिए, तो बन जाएगा कार्स। कार एक सिंगल कार की बात हो रही है और कार्स बहुत सारे कार की बात हो रही है, मतलब ये सिंगल से मल्टीपल्स में हो गया या इसी को singular से plural हम बोलेंगे। बैग एस जोड़ दीजिए, बैग्स हो जाएगा। बॉय, बॉय जोड़ दीजिए, plural हो गया। टेबल, टेबल्स कर दीजिए, plural हो गया। तो ये स्पेशल नहीं है। मेन जो रूल नंबर टू है, यहां से आपको केयरफुली हर एक चीज को समझना होगा। रूल नंबर टू क्या बोलता है, nouns ending in S, S H, double S, X, Z और सी एच। अगर किसी भी singular noun में लास्ट में ये आते हैं, ये वर्ड या लेटर आते हैं S, S H, double S, X, Z और सी एच, तो उस कंडीशंस में आपको उसका plural बनाते समय लास्ट में क्या जोड़ देना है, you have to add E S at the end. Last में आपको बस ई एस जोड़ देना है। आइए एग्जाम्पल देखते हैं, क्योंकि बिना एग्जाम्पल बिना प्रैक्टिस के आपको कुछ नहीं समझ में आएगा। जैसे बस है, ये singular में है, अब मुझे इसे plural में कन्वर्ट करने के लिए बोला जा रहा है। अब यहां पर देखिए लास्ट में क्या आया, एस आया। मैंने रूल क्या बोला, अगर लास्ट में एस है तो आपको ऐड क्या कर देना है, ई एस ऐड करना है। इसका मतलब मुझे plural बनाते समय इसके लास्ट में क्या जोड़ देना है, ई और एस जोड़ देना है, तो क्या बन जाएगा, buses, B U S E S, plural बन गया।
ऐसे ही B E N C H bench है, लास्ट में देखिए सी एच आ रहा है, लास्ट में सी एच आ रहा है, और देखिए मैंने यहाँ पर बोला सी एच अगर आ रहा है तो क्या ऐड कर दीजिए ई एस, दैट मीन्स कि plural बनाते समय आप क्या करेंगे ई एस जोड़ दीजिए, बन गया बेंचेज। ऐसे ही बॉक्स, एक्स लास्ट में आ रहा है, क्या जोड़ दीजिए ई एस, तो क्या हो जाएगा boxes. F I S H, last में एस एच आ रहा है, देखिए यहाँ एस एच की बात हुई थी, क्या जोड़ देना है ई एस, तो हो जाएगा F I S H E S, fishes हो गया। क्लास, डबल एस लास्ट में आया तो plural बनाते समय क्या करना है ई एस जोड़ देना। देखिए डबल एस है तो यहाँ पर ई एस ऐड करना है, तो ई एस ऐड कर दीजिए, plural बन के तैयार हो गया। Q U I Z quiz, quiz, यहाँ पर देखिए लास्ट में जेड है तो यह क्या यूज करना है आपको ई एस ऐड करना है, तो यहाँ पर आ जाएगा Q U I Z E S, हो गया आपका plural फॉर्म कन्वर्जन। हाँ दोस्तों, कुछ एक्सेप्शंस हैं हमारे english वर्ड में, जैसे हर एक फील्ड में कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस होता है, वैसे यहाँ पर भी एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन मतलब जो रूल को फॉलो न करता हो। जैसे ओ एक्स है, अब आपको बोला जाएगा तो बोलोगे सर लास्ट में तो एक्स है, इसका मतलब मुझे ऑक्स जो बैल होता है उसका plural बनाते समय मुझे ई एस जोड़ना चाहिए, लेकिन यहाँ पर एक्सेप्शन है, क्या जोड़ते हैं ई एन जोड़ते हैं, ऑक्सन, तो इसे आप याद कर लीजिए। ऐसे स्टमच, स्टमच जो हमारा पेट होता है, तो इसका plural बनाते समय आपको ई एस नहीं जोड़ना है, क्योंकि आप बोलोगे सर लास्ट में सी एच आ रहा है, नहीं, यहाँ पर plural बनाते समय S T O M A C H है, बस एस को आप जोड़ दीजिए। ऐसे ही radius, R A D I U S, अब लास्ट में एस आ रहा है तो ऐसा नहीं कि आप ई एस जोड़ देंगे, इसका plural मैथ में रेडियस यूज किया जाता है तो इसका plural होगा radii, R A D double I. तो कुछ एक्सेप्शंस आते रहते हैं, एक्सेप्शंस को आप याद कर लिया करिए, बाकी मैक्सिमम रूल के बेस पर आपका काम फॉलो हो जाएगा। रूल नंबर थर्ड क्या बोलता है, the nouns ending in Y and before it a consonant then add I E S by removing Y. अगर कोई भी noun ऐसा हो जो singular फॉर्म में हो और उसके लास्ट में वाई आता हो, तो आपको यह देखना है कि उस वाई से जस्ट पहले, मतलब लास्ट में वाई होना चाहिए और ठीक उससे पहले वाला लेटर क्या है, कॉन्सोनेंट है कि वॉवेल है। आपको मालूम होगा vowel A E I O U होता है और इन पांच letters A E I O U को छोड़ दिया जाए तो बचे हुए कॉन्सोनेंट कहलाते हैं। तो अगर वाई के ठीक पहले कॉन्सोनेंट आते हैं तो क्या बोल रहा है, वाई को उड़ा दीजिए, वाई को हटा दीजिए और उसकी जगह पर क्या ऐड कर दीजिए, आई ई एस ऐड कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, और अभी मैं जस्ट इसके बाद बताऊंगा कि अगर मान लीजिए वॉवेल आया तो क्या करेंगे, दोनों में एक साथ आपको रूल याद करवा दे रहा हूं।
देखिए यहाँ पर example B A B Y, Y है लास्ट में। अब जस्ट इसके पहले वाले लेटर को देखिए, ये वॉवेल है कि कॉन्सोनेंट है। अगर ये कॉन्सोनेंट है तो मैंने क्या बोला, वाई को उड़ा दीजिए, तो वाई को मैंने उड़ा दिया, मर्डर कर दिया इसका वाई का, और उसकी जगह पर मैंने क्या लगा दिया, I E S, I E S कर दिया। ठीक है दोस्तों, बन गया बेबीज। ऐसे ही F A M I L Y, यहां पर वाई आया, वाई से ठीक पहले क्या है, एल है। एल क्या होता है, कॉन्सोनेंट होता है, तो वाई को हटाइए और वाई के जगह पर क्या ऐड कर दीजिए, I E S. Country C O U N T R Y, Y है लास्ट में, ठीक इसके पहले क्या है, आर है, कॉन्सोनेंट में आता है, वाई को हटाइए और वाई की जगह पर क्या ऐड कर दीजिए, आई ई एस ऐड कर दीजिए। ऐसे सी टी है, वाई है, वाई के ठीक पहले क्या है, टी, मतलब कॉन्सोनेंट है, तो वाई को हटाइए और क्या जोड़ दीजिए, आई ई एस जोड़ दीजिए। ठीक है, तो इस तरह से plural कन्वर्जन होगा। लेकिन अगर वाई के ठीक पहले वॉवेल हो तो उस कंडीशंस में क्या करते हैं, ये भी साइमल्टेनियसली आप याद कर लीजिए, बहुत ही सिंपल सा है। अगर लास्ट में वाई है और उसके पहले वॉवेल आ गया कॉन्सोनेंट की जगह पर, तो आपको सिंपल में बिना वाई को हटाए हुए आपको क्या करना है, बस एस को लगा देना है और वो plural में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, जैसे के ई वाई है, यहाँ वाई है और उसके पहले ई आ रहा है, वॉवेल आ रहा है, ए ई आई ओ यू में से एक होना चाहिए, तो आपको बिना वाई को हटाए सिर्फ लास्ट में क्या कर देना है, एस को ऐड कर देना है, plural में कन्वर्ट हो गया। डब्ल्यू ए वाई, वाई के पहले ए है, ए क्या होता है, हमारा वॉवेल होता है, इसीलिए यहां पर वाई को बिना हटाए एस लगा दीजिए। ऐसे टी ओ वाई plural बनाते समय वाई के पहले क्या है, ओ है, इसीलिए या आप क्या करिए, ओ हमारा वॉवेल में आता है, इसीलिए आप क्या करिए, वाई के बाद एस लगा दीजिए। मतलब अगर लास्ट में वाई हो और उसके पहले कॉन्सोनेंट हो तो वाई को हटाना होगा और आई ई एस को लगाना होगा। इस चीज को दिमाग में बैठाइए। और अगर लास्ट में वाई हो और उसके पहले वॉवेल हो तो बिना वाई को हटाए हमें एस को लगाना है। तो इस तरह से हम singular से plural में कन्वर्जन कर लेंगे। Rule number fifth, a nouns ending with O and before it a consonant, then add ES at the end. अगर कोई भी singular noun हो जिसके लास्ट में ओ आता हो, तो अगेन आपको चेक क्या करना है, उसके पहले वॉवेल है कि कॉन्सोनेंट है। अगर कॉन्सोनेंट हुआ, मतलब ए ई आई ओ यू को छोड़ करके कोई भी लेटर दिखा, तो तुरंत आप क्या करेंगे, ओ के बाद लास्ट में ई एस को ऐड कर दीजिए। लेकिन अगर वो वॉवेल आ गया, जो रूल नंबर सिक्स बन जाएगा, अगर वॉवेल आ गया ओ के पहले, तो उस जगह पर आपको एस को सिर्फ ऐड करना है। ठीक है, साइमल्टेनियसली देखिए आपको दो दो रूल एक साथ याद होता जाएगा।
जैसे पहले इसका एग्जांपल देखते हैं, H E R O, O last में आया, ठीक इसके पहले आर आ रहा है, आर क्या होता है, कॉन्सोनेंट में आता है, इसी वजह से यहाँ पर ई एस आप जोड़ दीजिए, आपका plural कन्वर्जन हो गया, H E R O S heroes. ऐसे मैंगो, आम, ओ है, ओ के ठीक पहले क्या है, जी है, और जी किसमें आता है, कॉन्सोनेंट में आता है, तो इसीलिए यहाँ पर क्या ऐड होगा, ई एस ऐड हो जाएगा, मैंगोज। पोटैटो, ओ, ओ के ठीक पहले टी कॉन्सोनेंट, इसका मतलब यहाँ ई एस ऐड कर दीजिए। कार्गो, ओ, ओ से ठीक पहले क्या है, जी, कॉन्सोनेंट में आया, इसीलिए लास्ट में ओ के बाद क्या ऐड कर दीजिए, ई एस। इस तरह से कन्वर्जन हो गया। और मैंने क्या बोला, अगर लास्ट में ओ है और उसके पहले वॉवेल आ रहा है तो आपको सिर्फ एस को ऐड करना है, एस, एस को ऐड करना है। देखिए आर ए डी आई ओ, यहां पर भी लास्ट में ओ है लेकिन इसके पहले आई आ रहा है जो वॉवेल में आता है, vowel A E I O U, again I am repeating A E I O U, I आया वॉवेल तो आपको सिर्फ एस को ऐड कर देना, रेडियोज। पोर्टफोलियो, यहां ओ लास्ट में आया, ओ के ठीक पहले आई वॉवेल आया, इसीलिए आप क्या ऐड करेंगे, एस को ऐड करेंगे। ऐसे ही वीडियो, लास्ट में ओ, ओ के ठीक पहले ई आया, वॉवेल आया, इसीलिए एस ऐड कर दीजिए। ऐसे ही ओ और उसके पहले क्या आया, वॉवेल आया, तो इसीलिए आप क्या ऐड करेंगे, देखिए यहां पर वॉवेल है ना ओ, तो इसीलिए हम एस को ऐड कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट रूल जो रूल नंबर सेवन है, a noun ending with F और F E, then remove F और F E and add V E S at the end. अगर कोई भी noun के लास्ट में एफ आता हो या एफ ई आता हो, एफ आता हो या एफ ई आता हो, तो आप क्या करिए, इनका plural बनाते समय इस एफ या एफ ई जो भी आ रहा है उसको हटा दीजिए और उसकी जगह पर वी ई एस को ऐड कर दीजिए, plural बनकर के तैयार हो जाएगा। For example T H I E F thief, F last में आया, अब एफ को हटाइए और plural बनाते समय मैंने क्या बोला, वी ई एस को ऐड कर दीजिए, तो एफ को हटाइए और जोड़ दीजिए वी ई एस, तो हो जाएगा thieves. W I F E wife, F E last में आया, एफ ई लास्ट में आया तो आपको क्या करना है, एफ ई को हटा देना है। मैंने एफ ई को हटाया तो बचा क्या, डब्ल्यू आई, और ऐड क्या कर देना, वी ई एस, जोड़ दीजिए वी ई एस। ऐसे ही लीफ, पत्तियां जो होती हैं हमारे, तो लीफ एक सिंगल पत्ती के बारे में बोल रहा है। अब यहाँ पर एफ आया, एफ को हटाइए और वी ई एस जोड़ दीजिए, plural में लीव्स हो जाएंगे, L E A V E S, plural बन गया। हाफ आधा होता है, बहुत सारे आधा के लिए बोलना हो तो plural में वी ई एस ऐड कर दिए। क्यों? क्योंकि देखिए लास्ट में एफ है और एफ है तो इसको हटाइए और वी ई एस ऐड कर दीजिए। ऐसे लाइफ है, एफ ई लास्ट में आया, अगेन वी एस आपको ऐड करना है और एफ ई को हटा देना है, तो बन गया एल आई और वी ई एस ऐड कर दीजिए। ऐसे के एन आई एफ ई, तो एफ ई को हटाइए और उसकी जगह पर वी ई एस को ऐड कर दीजिए, बन जाएगा नाइफ्स।
ठीक है दोस्तों, लास्ट रूल है by changing the inside vowel of the singular noun. जैसे एम ए एन है, यहाँ ए को ई में कन्वर्ट कर दीजिए, इस वॉवेल को ई में कन्वर्ट कर दीजिए, अपने आप ये plural बन गया। ऐसे एफ डबल ओ टी है, डबल ओ को, इस वॉवेल को डबल ई में कन्वर्ट कर दीजिए, plural बन गया। डब्ल्यू ओ एम ए एन है, एम ए एन का plural एम ई एन होता है, वही ऐड कर दीजिए, ई यहाँ ए की जगह ई कर दीजिए, काम खत्म, plural में हो गया। T double O T H tooth, यहाँ डबल ओ की जगह पर डबल ई कर दीजिए, ये डबल ई लिखा हुआ दोस्तों, टी डबल ई टी एच, ठीक है, plural बन गया। बेसिस, बेसिस यहाँ ई की जगह पर आप क्या कर, आई की जगह पर आप क्या करिए, ई को ऐड कर दीजिए तो बन जाएगा बेसिस, plural कन्वर्जन हो गया। तो इस तरह से दोस्तों ये कुछ बेसिक्स रूल्स हैं जिन्हें आप अच्छे से पढ़ लें, अच्छे से समझ लें, तो आप किसी भी singular noun को plural noun में कन्वर्ट कर सकते हैं बड़े ही आराम से। तो आई होप कि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा कि किस तरह से हम किसी भी singular noun को plural noun में कन्वर्ट करते हैं। तो अगर आपको हमारा टॉपिक पसंद आया, आपको हमारा वीडियो पसंद आया, और अगर आपको M S Coaching Institute का चैनल पसंद आया तो दोस्तों आप लाइक जरूर करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपने सब्सक्रिप्शन बटन क्लिक नहीं किया हुआ है, अगर वो रेड कलर में सब्सक्रिप्शन लिखा हुआ दिख रहा है तो समझ जाइए आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप उसे जल्द से जल्द क्लिक करें। और जैसे ही उसका रेड कलर सब्सक्रिप्शन जो लिखा हुआ है सब्सक्राइब, अगर वो रेड कलर डिसअपियर हो जाता है तो समझ जाइए आप M S Coaching Institute के फैमिली में एंट्री कर चुके हैं। और साथ में लगे हुए बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें दोस्तों, ताकि हम फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप तक पहुंच जाए। So thank you so much for watching this video and have a nice day.